हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास फोर्थ के सब्जेक्ट सोशल स्टडीज़ के वीक नंबर 27 की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे जो कि EDMC के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है chapter six plateau region of India. तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। बच्चों क्वेश्चन है with the help of your text book, बच्चों आप अपनी पाठ्य पुस्तक की सहायता से write any three characteristics about the city situated in the Malwa plateau. Malwa के पठार पर स्थित शहर के बारे में उसकी तीन विशेषताएं लिखें। तो बच्चों आंसर है Bhopal the capital of Madhya Pradesh is a city situated on the Malwa plateau. Bhopal Madhya Pradesh की राजधानी मालवा पठार पर स्थित एक शहर है। नेक्स्ट है the Malwa plateau is higher than the plains of northern India. Malwa का पठार नॉर्थ इंडियन प्लेन से ऊंचा है। नेक्स्ट है Chambal Betwa rivers flow on this plateau. इस प्लेट्यू पर चंबल बेतवा नदियां बहती हैं। अब है question number two, write characteristics of a village situated under Kagar. बच्चों यहाँ पर आपको कगार के नीचे बसे हुए गांव की विशेषताएं लिखनी है। तो बच्चों आंसर है black clay soil is found in the village situated under Kagar. Kagar के नीचे बसे हुए गांव में काली मिट्टी पाई जाती है। This soil is very fertile. ये मिट्टी बहुत उपजाऊ होती है। Small dams have been built on the local drains descending from the Kagar. Kagar से उतरते हुए वहाँ के स्थानीय नालों पर छोटे छोटे बांध बनाए गए हैं। Due to which people get irrigation water, जिनके कारण लोगों को सिंचाई के लिए पानी मिलता है। And the pebbles and sand which came with the river do not reach the field. और कंकड़ पत्थर रेत जो कि नदी के पानी के साथ बहकर आ जाते हैं खेतों तक नहीं पहुंचते हैं। अब क्वेश्चन है how is agriculture done in the village situated in the plateau region. पठारी भाग में, पठारी क्षेत्र में जो गांव हैं वहाँ पर कृषि कैसे की जाती है? तो बच्चों आंसर है people living in the plateau region sow crops alternatively for cultivation. पठार पर रहने वाले लोग फसलों को बदल बदल कर बोते हैं। Due to which the soil remains fertile, जिसके कारण जो मिट्टी है वो उपजाऊ बनी रहती है। अब बच्चों क्वेश्चन है write two sentences about the tribal people living in the forest. बच्चों यहाँ पर आपको जंगलों में रहने वाले आदिवासी लोगों के बारे में दो सेंटेंस लिखने हैं। तो बच्चों आंसर है the tribal people live in forest among the hills. आदिवासी लोग पहाड़ियों के बीच जंगल में रहते हैं। They collect tendu leaves honey from the forest. वे जंगलों से तेंदू पत्ता और शहद इकट्ठा करते हैं। And sell this collected honey in the market. और इस इकट्ठे किए गए हनी को, शहद को बाजार में बेच देते हैं। They make their livelihood from the forest. और वे जंगलों से ही अपना जीवन यापन करते हैं। अब बच्चों क्वेश्चन है why the plateau region is called treasure of the country. पठारी क्षेत्रों को देश का खजाना क्यों कहा जाता है? तो बच्चों आंसर है the plateau region is called the treasure of the country. पठारी भागों को देश का खजाना इसलिए कहा जाता है बिकॉज क्योंकि many type of minerals are found in these plateau, क्योंकि इन पठारों में कई प्रकार के खनिज पाए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल उदाहरण के लिए जैसे कि कोल, कोयला, आयरन, लोहा, कॉपर, तांबा etcetera. In the following statements put a right against the true one and put a cross against the one that is false. बच्चों यहाँ पर सही के लिए राइट मार्क करना है और जो फॉल्स है, गलत है, उसके लिए क्रॉस लगाना है। तो बच्चों फर्स्ट है plateau regions are made of hard and old rocks. पठारी क्षेत्र कठोर और पुरानी चट्टानों से बना होता है। तो बच्चों सही है, ट्रू है, यहाँ पर राइट मार्क करेंगे। The main occupation of the people living in the plateau region is animal husbandry. पठारी क्षेत्रों में रह रहे लोगों का मुख्य व्यवसाय पशुपालन है। तो बच्चों गलत है, क्रॉस का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट है Vidisha city is situated in plateau region of Vindhyachal. Vidisha शहर जो है विंध्याचल के पठारी भाग पर स्थित है। तो बच्चों हाँ ये सही है। नेक्स्ट है coming down from the कगार, the rivers deposit stones and sand in the fields near the कगार। कगार से नीचे आते हुए नदियाँ पत्थर, रेत इन सभी को खेतों में छोड़ देती हैं। तो बच्चों गलत है, यहाँ पर क्रॉस का निशान लगाएंगे क्योंकि उन छोटे-छोटे नालों पर क्या बने हुए हैं, ड्रेन्स पर बांध बने हैं जो कि इस स्टोन्स को, सैंड को, इन सभी को रोक देते हैं। नेक्स्ट है wells can be dug easily in plateau region. कुओं को प्लेट्यू रीजन में, पठारी क्षेत्रों में आसानी से खोदा जा सकता है। तो बच्चों गलत है, यहाँ पर क्रॉस मार्क करेंगे। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.